एक लड़की बहुत ट्रबल क्रेट करती है तो उसके स्टेफ फादर उसे बहुत ही डेंजरस से कैम में भेज देती है जहाँ पर बहुत सारी इल्लीगल चीज़ चलती है उसी लड़की का बॉइफरेंड उस लड़की को ढूनते हुए उसी कैम पर बहुत चाहता है अब आग वो एक शॉप में काम करता था उसके शॉप में एक लड़की आई जो गयती है तुमने मुझे एक बहुत इख़टियाची सेल की थी मुझे तुमसे अकेले में बात करनी है यह लड़की और कोई नहीं तूसकी गर्फरेंड सोफी ही थी उसे लेकर गई और यह दोनों मेक आ अलिल करने के लिए उनके फ्रेंड्स के सामने उसने एक वीड़ की सिगरेट उसे दिखाई है क्या ने नोटिस किया कि सोफी के आम पर एक निशान है उसके स्टेफ फादर ने उसे बहुत ही जोड से पगड़ा था तो यह बहुत ही लाल हो चका था सोफी बेन सही थी कि मुझसे शादी कर लो इसके बाद मुझे मेरी मदर के पास नहीं रहना पड़ेगा बेन कहता है हमें इस रिजन की वज़े शादी नहीं करने चाहिए हमें एक दुसरे से प्यार करते हैं ये रिजन होना चाहिए ये दोनों इंटिमेट होने वाले थे तब वहाँ पर कुछ अजीव से लोग पोज़ गए वो जबर्दे से सोफी को वहाँ से लेकर जाते है बेन सोफी के पैरन्स से बुछता है कि ये सब क्या हुआ तो पैरन्स ने कहा कि सोफी को इस सब की जरुवत थी उसे अब वो एक कैम में भेजने वाले है बेन कहता है कि आप उसके साथ इसा कर कैसे सकते हो जिस कैम में सोफी को भेजा गया है ये कोई भी नॉर्मल कैम नहीं जो बच्चे ट्रबल क्रेट करते हैं उन्हें इस कैम में भेज दिया जाता है जहां आपर बहुत स्ट्रिक टिसिप्लिन की वज़े से उन्हें सुधारने की कोशिश की जाती है अब इसके लिए उन्हें बहुत बड़ी-बड़ी सजा भी दी जा सकती है अगली सुबा जब सोफी को होश आया तो फीजी के एक आइलन पर थी उसके साथ कुछ और भी लड़के थे जिननें भी स्कैम में भेजा गया था इन सबको जबरदस्तिक बीच के पास ले जा जाता है सबका आइडेंटिफिकेशन हुआ और उनके पेर में एक डिवाइस लगा दिया गया इस डिवाइस में ट्रैकर था जिससे कोई भी बचकर भाग ना सके यहाँ सेक्यूरिटी का हेड लोगन था लोगन सबसे कहता है कोई भी यहाँ से बचकर जा नहीं सकता क्योंकि आस पास पुरा पानी है तेरे कर कभी भी किनारे तक तुम नहीं पोच सकते इन सब को फिर एक सिमेंट के स्क्वेर से बान दिया गया लोगन कहता है कि हम सब को स्ट्रॉंग बनाने वाले है जितने जल्दी तुम सीख जा उतना ही तुमारे लिए अच्छा होगा राट में किनारे पर पानी आने लग गया यह सब लोग डूबने लग गये थे पूरी रात खुद को बचाने के लिए तडबते रहते है अगली सोबा इस कैम का ओनर नॉर्मन इनके पास है वोने वेलकम करता है सोफी कह थी कि यह किस तरीके का वेलकम है रात बर हमें तडबना पड़ा था नॉर्मन ने का कि जिस तरीके से तुमें फील हुआ तुम यही चीज अपने पैरेंस को इतने सालों तक फील कराते आ रहे हो वो भी तुमारी वज़े से स्टक थे इस कैम में तुमें सही तरीके से बिहेव कैसे करना है यह सारी चीज़े सिखाई जाएगी दूसरे लड़के नॉर्मन को गालिया देने लग गये थे एक को इन्होंने बहुत जाद मारा इन सब को एक लड़की से इंट्रोडिस करवाया गया जिसका नाम था एलन एलन यहाँ पर पिछले दो साल से थी और अब इस आइलन से ओ जाने वाली थी क्योंकि अब वो सुधर चुकी थी एलन सब को यहाँ पर सारी चीज़ों को लेकर गाइड करती है बाकी कैम के सारे स्टोडन ने ब्लैक शट पहने हुए थे वो कहती है यह तुम्हारी स्टेट आफ माइंड रिप्रेजेंट करता है जैसे जैसे तुम में सुधार आएगा उसी तरीके से टीशर का कलर हम चेंज करेंगे पहले यलो होगा उसके बाद वाइड और इसके बाद वो घर जा सकते है सोफी जिस कैम में थी वह आपर उसके एक फ्रेंड बनी जिसका नाम था ट्रीना ये दोनों डिसकस कर रहे थे कि एलन जब यहाँ पर आई तो उसकी कंडिशन क्या थी एलन ने कहा कि मैं बहुत ही जादा फैट थी अब यहाँ पर रहने के बाद वो शेप में आ चुकी है और उसका कोई भी मजाग नहीं उड़ाएगा वो फैट थी तो इस वज़े से टेंशन में खुद को हर्ट करती थी तब उसका माइंड सेट बहुत ही स्टॉंग हो चुका है गर बर बेन ने सोफी के मदर से बात करने की बहुत कोशिश किये वो बार बार उसे कौल करता था एक दिन फिर सोफी की मदर बेन से मिलने की लाई बेन ने उसे समझाने की कोशिश कि कि सोफी ऐसा कुछ भी डिजर्व नहीं करती बेन बुछता है कि वो क्याम कहा है सोफी की मदर ने उसे बता दिया बेन ने कहा कि तुम्हें उसे प्रोटेक करना चाहिए सोफी की मदर को बुरा लगा और वहाँ से चली जाती है बेन ने उस कैम के बारे में बहुत सारी इंफॉर्मेशन निकल वाई उगर में अजीब तरीके से बिहेव करने लग गया उसने एक ड्रग डिलर से ड्रग्स पाई किया खुद को इंजेक करने लग गया था इससे के पैरलल में सोफी को यहाँ अज्जेस होने में बहुत ही टाइम लगता है इन दोनों को एक दूसरे की बहुत याद आ रही थी एक दिन कैम में सोफी ने देखा कि इस कैम में एक होल भी बना हुआ है जो लड़के कुछ बात मानते नहीं उन्हें इस होल में डाल दिया जाता है यह बहुत ही डेंजरस पनिश्मेंट थी एक दिन सब लोग को एक जगा पर बुलाया गया ट्रिना को सब के बीच में खड़ा किया जाता है नॉर्मन गहता है ट्रिना को यहां आयोए तीन वीक हो चुके है अब ट्रिना ने जो भी किया था उसके बारे में उसे कनफेस करना था ट्रिना को सब के सामने बताना गलत लग रहा था तो नॉर्मन ने कुछ बच्चों को चूश किया ये सारे मिलकर ट्रिना को पुश करने लग गए, मारने लग गए, फाइनली ट्रिना कन्वेस कर देती है, वो गहती कि मेरे बैर्नस बहुत ही रिलीजेस है, मेरा किसे लड़के के साथ होना ये उन्हें अच्छा नहीं लगता, तो उनसे बदला लेने के लिए, एक रात मैं बह बहुत ही स्ट्रिक टेनिंग दी जाती है, फिजिकली मेंटली स्ट्रॉंग होने के लिए सारी जीजे सिखाई जा रही थी, पैरलल में बेन ने ड्रग डिलर से बहुत सारे ड्रग लिये थे, इस वज़े से और ड्रग डिलर डारेकल उसके घर पर पहुचाता है, बेन को मार थी कि आज चिकन है, पर ये चिकन बाकी सारे लोग खा जाएंगे, उन्हें लास्ट लिये मिलेगा ही नहीं, रिना को चिकन बहुत पसंद था, तो एक पीस लेकर वो छुपकर खा रही थी, ये सारी चीज लोगन देख लेता है, वो कहता है क्या तुम सब से स्पेशल हो, य ये पीस तुम रिजर्व करती हो, अगर मैंने इस बात को रिपोर्ट कर दिया, तो तुम कभी भी इस कैम से नहीं निकलोगी, मैं तो अभी तुम्हें यलो शट दिलवाने के लिए रिकमेंड करने वाला था, ट्रीना कहती कि प्लीज ऐसा मत करना, लोगन ने का कि हम दोनों करने के लिए सब लोगो काम दिया जाता है, ट्रीना को सब का लीडर बना दिया गया था, काम करते करते सोफी बहुत ही जादा ठक गई, कहती कि प्लीज मुझे आराम करने दो, ट्रीना ने कहा कि अगर तुमने काम नहीं किया, तो हम सब को सजाओगी, सोफी मान थी नहीं, ट्रीना ने सब को ओर्डर दिया, को सोफी को बहुत मारे, और सब लोग वेसाई करते हैं, यह सारी चीज़े कैमेरे में नॉर्मन देख रहा था, वो अपनी कलिक मेरियन से कहता है, कि जब भी हम इन लोगों कुछ बुरा करने का चांस दे, तो हमेशा वहीं करते हैं, कोई अपना दिमाग नहीं लगाते, इसी वज़े से सारी यहाँ पर फसे हुए है, नेक सिन में हम देखते हैं कि बेन भी अप कैम में आ शुका है, उस सोफी को देखता है, जिसके हालत बहुत ही खराब थी, उसे बहुत जादा भुरा लगा, एक दिन सोफी को नॉर्मन ने उसक इसा नहीं लगता, नॉर्मन फिर भी उससे क्वेशन बूचता है, उसने का तुम्हारे मदर फादर ने तुम्हें यहाँ भीजा क्यों, सोफी कहती कि मेरे स्टेफ फादर ने मुझे यहाँ बेजा, मेरी मदर कभी भी ऐसी बात नहीं करती, सोफी को गुसा आ गया और वो पर जाकर मिल गए, बेन ने सोफी को कहा कि वो किस तरीके से यहाँ पर पहुच आ है, वो गहता है कि अब हम दोनों यहाँ से निकल जाएंगे, उसमें बचाने के लिए हो, सब सोकर सोफी के आखों में आसो आके थे, अगली दिन बेन की भी ट्रेनिंग स्टार्ट हो जाती ह उसमें से एक लड़का था, जिससे स्विमिंग आती नहीं थी, पर फिर भी जबरदस्ती उससे करवाय जाती है, वो आज अल्मोस डूमने वारा था, नेक्सिन में बने थे कि लोगन और ट्रिना की बीच में डील हुई थी, इस वज़े से ट्रिना को येलो टीशर्ट मिल ज जाता है, अब सोफी को भी यहाँ आयोए चार वीक सोच चुके थे, तो सब के सामने कनफेस करने के लिए उसे बुला जाता है, वो कनफेस कर नहीं थी, तभी सब को बुला गया और सोफी को बहुत मारते है, रोते रोते फिर सोफी ने सब कुछ कनफेस किया, उसने कहा कि मै आजरात बेन और सोफी यह दोनों फिर से मिलें यहां से निकलने का प्लान कर रहा था सोफी उसे कहती है इस शायद प्लेस मेरे लिए अच्छा है मैंने जूट कहा था और इसके लिए मैं बहुत ही शर्मी नहूं बेन कहता है कि जिस तरीके से लोग हमें ठीट करते इस तरीके जो कोई भी नहीं कर सकता हमें जल्दी से यहां से निकल जाना चाहिए निकसिर में सब लोग खेल रहे थे एक लड़का था जो बेन को बहुत ही परिशान कर रहा था वो हर बार उसे मार कर नीचे गिरा देता था बेन ने भी उसे दूर रहने की वार्निंग दी पर फाइनल लिखा था कि जैसे उसकी मदर ने उसे बहुत ही स्वीट लेटर लिखा पर इसा कुछ भी नहीं था वो सारी चीज़े फेक कर रही थी और एब बात नॉर्मन को पता चल गी नॉर्मन की कलिंग मैरियान उसे कहती है तुमने इस कैम को इसी तरीके से बनाया यहाब और कोई भी जूट कह सकता है सिर्फ सर्वाइवल के लिए नॉर्मन की जो भी सब तरीके हैं यह हमेशा उसे सही लगते हैं इसमें उसे लगता है कि कुछ भी गलत नहीं हमने मूवी के फस में देखा था कि सब के पैर में ट्रैकर था बें स्लोली स्लोली इस ट्रैकर को किस तरीके से डियक्टिवेट करते हैं इस सारी चीजी सीख लेता है उसने फिर सोफी को लेकर यहाँ से भागने का प्लान बनाया नॉर्मन जब पैरन्स की कॉन्फरेंस लेने के लिए गया हुआ था तो भी उसके ऑफेस में जाकर जल्दी से चुरा लेते हैं मेरेन भी ऑफेस में थी पर यही पर वो सोग गई थी बहुत ही चाला किसी उन्होंने अपना पासपोर्ट यहाँ से निकाल लिया नॉर्मन की आहिलन पर बोट थी जो लेकर यह दोनों बहाँ से चले जाते हैं एक बहुत ही अच्छे से होटेल में जो बेन ने अल्रेड़ी ब किया इस वच्छे से सब को भुगदना पड़ेगा तीन मन के लिए आप सब को कोई भी ब्रेक नहीं मिलेगा इनके हाँ के जो होस थे इनमें इन दोनों को डाल दिया गया नेक्सिन में हम देखते कि बेन को जो तकलिव देता था उस लड़के का नाम था डैनी डैनी की आप कैरेक्टर बात कर रहा था एक्च्छल में मैं ऐसा कुछ भी नहीं कर सकता मैं सिर्फ एक रोल प्ले कर रहा था वो नॉर्मन से कहता है कि तुम भी तो एक रोल ही प्ले कर रहे हो कि हम सब की तुम केर करते हो पर एक्च्छल में ऐसा कुछ भी नहीं है नॉर्मन को इस पर घ पहले से तुम्हारे और सोफी के बारे में पता था पर फिर मुझे देखना था कि तुम क्या करोगे वो बैंसे कहता है नेक्स फ्लाइट लेकर तुम यहां से चले जाओगे बैन से बहुत ही अपसेट हो गया वो जो भी से बात नहीं कर रहा था सोफी कहती की हुआ क्या लोगन उसे जबर्दसी करता है इस बात से बहुत जादा डिस्टब हो गई थी वो रो रही थी इस सारी बात सोफी ने देख ली सोफी कहती है कि मैं किसी को कुछ भी नहीं बताऊंगी प्लीज मुझे बताओ कि तुम्हाई साथ हुआ क्या प्रिना ने उसे सब बाते बता दि अगली दीन जब ड्रेनिंग चल रही थी फिर से सब लोग को स्विमिंग करने के लिए कहा गया जैसे कि हम पता है कि बेन को स्विमिंग नहीं आती है तो सब के पीछे था सब किनारे पर पहुँच गए बेन नोटिस करता है कि डैनी पानी में डूप रहा है उसने लोगन को बताने की कोशिश के पर लोगन कहता है कि डैनी को खुच स्टगल करना पड़ेगा बेन ने खुद जाकर डैनी को बचाने की कोशिश की पर डैनी मर चुका था लोगन भी डर गया वो बेन से गयता है कि यह सिर्फ एक एक्सिडन्ट था हम सब को बताएंगे कि यहाँ से भागने की कोशिश कर रहा था इसी वज़े जुसकी डेथ हो गे अगर तुमने मेरी बात नहीं मानी तो हमेशा में तुम्हें इस से कैम में रखूंगा ये बात बहुत ही बड़ा इशु बन गया था नॉर्मन ने लोगन को अपने पास बुला वो कहता है अब मैं तुम्हें इस कैम में नहीं रख सकता लोगन कहता है तुम मेरे बिना यहाँ पर कुछ भी नहीं कर सकते है नॉर्मन कहता है कि तुम यहाँ इल्ली गली हो मिलती को मैं कॉल करूँगा और तुमें घसीटते हुए लेकर जाएंगे नॉर्मन फिल लोगन को सब के सामने लेकर आए वो उसे भी अपने क्राइम को कनफेस करने के लिए कहता है लोगन ने जिनके साथ भी गलत किया था वो सारे मिलकर उसे कनफरंट करते है रिना ने उसे पूछा और कितनी लड़कियों को तुमने मजबूर किया यलोग टीशट दिलवानी के लिए बाकी लड़किया सामने आई इस सारे मिलकर लोगन को बहुत मारते है बेंट डैनी की डेट से बहुत जादा गुसा हो कहा था वो सबसे कहता है यहाँ पर सब चीज़े गलत चल रही है हम सब को मिलकर इस कैम को डिस्ट्रॉय कर देना चाहिए सब लोग इसके लिए मान गे हर जगा पर वो आग लगा देते है लोगन मोके का फायदा उठा कर अपनी गाड़ी में यहाँ से भाग रहा था भागते भागते अपनी गाड़ी से उसका कंट्रोल चला जाता है और एक जगा पर जाकर वो टकरा के वो आपर अल्डेडी आग लगी हुई थी निकलने की उसने बहुत कुशिश के सब लोग उसे देख रहे थे पर उसे बचाने के लिए कोई भी नहीं आता उसकी जलकर ही डेथ हो जाती है फाइनली बेन और सोफिय नॉर्मन के ओफिस में आये नॉर्मन ने का तुमने आज फ्रूफ कर दिया तुम जैसे बच्चों को कैम की जरुवत है अब हमेशा पैरेंस डर दे रहेंगे ये कैम कभी भी बन नहीं होगा नॉर्मन के पास गन थी उन्हें मारने वाला था तब भी बेन ने उस पर हमला कर दिया बेन के पास भी चाकू था वो नॉर्मन को मार सकता था पर उसने नहीं किया नॉर्मन मोगे का फायदा उठा कर गन लेकर शूट कर देता है पर उस गन में कोई भी गोली नहीं थी नॉर्मन की कलिक मेरियान ने उल्डेडी इससे बुलेट निकाल ली थी मेरियान कहती है कि कभी ना कभी इन सारी चीज़ों को बन पढ़ना ही था नॉर्मन जिस होल में सब को डालता था सबने मिलकर उसे उस होल में डाल दिया यहाँ पर जो भी होता है इसके बारे में उन्होंने पुलिस को बता दिया फाइनली सब लोग इस आईलन से निकल गए थे मूवी के लास्ट में बता जाता है कि 1970 से इस तरीके की अलग-अलग कैम से जिसमें बहुत सारे बच्चों को भेजा जाता है इसमें गवर्मेंट की कोई भी मोनिटरिंग नहीं होती तो अंदर उने कितना भी टॉर्जर किया जा सकता है अब तक इस तरीके की कैम में 40 से ज़ादा डेथ हो चुकी है इसी के साथ ये मूवी एंड हो जाती है नॉर्मन को जो लगता था कि सब को डिसिब्लिन सिखाना चाहिए लाइफ में टब बनाना सिखाना चाहिए उसका मानना सही था पर तरीके बहुत ही ज़ादा गलत थे वो इन बच्चों को हेट करने लग था इसी वज़े से फाइनली उन्हें मारने के लिए भी रेडी था इसकी सजा उसे भूगत नहीं पड़ी तो आज का वीडियो हम यही कदम करते है अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज लाइक और कमेंट जरूर कर दीजेगा बहुत सारे मुविज लेकर आत रहतो तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब पर दीजे हम फिर से मिलेंगे और एक निमोई के साथ तब तक लिए थांक्यू और आप अपने आपका खैल रखिया